अगर महिला सुरक्षित होती तो ये मुजफ्फरपुर वाला कांड कैसे होता? अभी ये बालिका कांड जो हुआ है वो कैसे होता?
उसमें तो सरकार कही है कि वो लड़की जो है कैरेक्टर लेस है, वो लड़की सीधे से क्लीन चिट दे दी गई है।
देखिए देखिए बहुत बहुत बहरी सरकार है। वो लड़की लड़की क्या क्ली वो मैं तो कहती हूँ इस सरकार को चुल्लू भर पानी में डूब मर जाना चाहिए, जो बोलती है कि लड़की गलत है। लड़की तो सशक्त होने के लिए हमें सबसे पहले अपने विचारों को सशक्त बनाना पड़ेगा, उसके बाद फिर हमें वो वो इंडिपेंडेंट बनना पड़ेगा और ये चीज़ हमारी पार्टी ही कर सकती है। और सशक्त होने के लिए और भी बहुत रास्ते होते हैं। ये जो मनुवादी जो मनुवादी जो सरकार है वो तो महिलाओं को पशु से भी बदतर समझते हैं। उनके लिए तो महिलाएं क्या एक पशु के समान है। लेकिन हम लोग तो बोलते हैं निकम्मी सरकार है। अब आप ही सोचिए कि ड्रोन से पहले उन्होंने शराब को क्या किया, पहले हर जगह उन्होंने खुजवाया, उसके बाद फिर उन्होंने हेलीकॉप्टर से, ये बहुत ही ये हास्यास्पद बात है।
नमस्कार, जनता जंक्शन में आपका स्वागत है। मैं हूं पंकज। आज राष्ट्रीय जनता दल कार्यालय में विश्व महिला दिवस मनाया गया और इस पर नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने भी अपनी भाषण दी और यहाँ पे बहुत सारी महिलाएं हुए आए हुए हैं। इसमें से रागनी रानी यादव हैं, उनसे बात करेंगे। मैडम, राष्ट्रीय जनता दल ने महिलाओं के लिए क्या किया?
देखिए, एक राष्ट्रीय जनता दल पार्टी ही है जो महिलाओं को मान और सम्मान देती है और मुझे महसूस होता है कि वो समाज कभी प्रगति नहीं कर सकता है जहाँ पर महिला प्रगति नहीं करती है, तो वो समाज कभी भी विकसित नहीं हो सकता है। लेकिन हमारे जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं आदरणीय लालू प्रसाद यादव जी, उन्होंने बहुत महिलाओं को, इनफैक्ट जो दलित महिलाएं हैं उन लोगों को एमएलए बनाया, मंत्री बनाया, एमपी बनाया। ये हमारी राष्ट्रीय जनता दल पार्टी ही कर सकती है और ये कोई दूसरी पार्टी नहीं कर सकती है, चाहे वो महिलाओं की सुरक्षा की बात हो। देखिए, हमारे जो प्रतिपक्ष के नेता हैं माननीय तेजस्वी यादव जी, आज आज वो सदन से लेकर सड़क तक सवाल उठाते हैं। जो निकम्मी सरकार है उसको बोलते हैं तो वो सरकार बोलती है हमें मालूम नहीं है। तो ये बिहार का ऐसा हाल हो गया है।
मैं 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 ये जानना चाहता हूँ कि महिलाओं को सशक्त होने के लिए क्या क्या करने चाहिए।
देखिए, सबसे पहले महिलाओं को सशक्त होने के लिए सबसे पहले इंडिपेंडेंट होना बहुत ज़रूरी है, जो हमारी पार्टी बहुत अच्छे से कर रही है। आज सबसे पहले मैं आपको ये भी कहना चाहती हूँ, आप मीडिया वाले को और सभी को महिला दिवस की मैं ढेर सारी शुभकामनाएं देती हूँ, बधाई देती हूँ। और महिलाएं सशक्त हैं, बस वो एहसास। आज देखिए, हमारी पार्टी ने जो हमारी प्रदेश अध्यक्ष हैं उर्मिला ठाकुर जी, उन्होंने देखिए इतना अच्छा प्रोग्राम किया, उसमें माननीय तेजस्वी यादव जी आए, सभी वरिष्ठ नेता आए, हमारे मधेपुरा के प्रोफेसर चंद्रशेखर भैया वो भी विधायक यहाँ पर आए, तो सभी विधायक, महिला विधायक आई, तो वो एक सशक्त जो वो एहसास कराते हैं, वो महसूस कराते हैं कि आप देखिए कितना सशक्त हैं। तो सशक्त होने के लिए हमें सबसे पहले अपने विचारों को सशक्त बनाना पड़ेगा, उसके बाद फिर हमें वो वो इंडिपेंडेंट बनना पड़ेगा और ये चीज़ हमारी पार्टी ही कर सकती है। और सशक्त होने के लिए और भी बहुत रास्ते होते हैं। ये जो मनुवादी जो मनुवादी जो सरकार है वो तो महिलाओं को पशु से भी बदतर समझते हैं। उनके लिए तो महिलाएं क्या एक पशु के समान है, लेकिन हमारी पार्टी वो महिलाओं को सिर्फ सम्मान देती है, आदर देती है। इसलिए हम राष्ट्रीय जनता दल पार्टी के लिए सदा आभारी रहेंगे और हमेशा ये महिलाएं को यहाँ पर सम्मान मिलता है और वो सम्मान मिलता रहेगा।
मैडम, मुख्यमंत्री कहते हैं कि महिलाओं के लिए हमने बहुत काम किया, राष्ट्रीय जनता दल कोई सम्मान नहीं देती है, महिलाओं के कहने पे हमने बिहार में शराबबंदी कर दी, मुख्यमंत्री ये क्रेडिट लेते हैं।
देखिए, अब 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 मुख्यमंत्री जी बोलते हैं, हम लोग तो बोलते हैं निकम्मी सरकार है। अब आप ही सोचिए कि ड्रोन से पहले उन्होंने शराब को क्या किया, पहले हर जगह उन्होंने खुजवाया, उसके बाद फिर उन्होंने हेलीकॉप्टर से, ये बहुत ही ये हास्यास्पद बात है कि ड्रो हेलीकॉप्टर से वो शराब ढूंढवा रहे हैं। जो इतना भ्रष्टाचार है, अपराधी मर्डर करके अपराधी छिप जाते हैं, वो हेलीकॉप्टर से नहीं ढूंढवाते हैं। लेकिन अफसरशाही, मैं तो कहती हूँ कि जो अभी वो जो समाज आंदोलन वो छेड़ रहे हैं, मैं तो कहती हूँ अफसरशाही का आंदोलन, ये जो सरकार है अफसरशाही का है और आंदोलन करना चाहिए। नीतीश कुमार को कुछ नहीं महिलाओं के लिए करती है, अगर महिलाओं के लिए कुछ करती है। अभी ये बालिका कांड जो हुआ था, आप देखे होंगे हमारे प्रतिपक्ष के नेता ने कितना उन, उन पर सवाल उठाया, तो कैसे कहेंगे कि महिलाएं यहाँ पर बिहार में सुरक्षित है। महिलाएं उस दिन सुरक्षित यहाँ पर मानी जाएगी जिस दिन जब महिला दो बजे रात में भी बाहर निकलेगी और फिर वो सुरक्षित अगर घर वापस आ जाती है तो बिहार सुरक्षित रहेगा। लेकिन ये जो है ये ये इस पार्टी में होने वाला नहीं है। ये ये काम सिर्फ हमारी पार्टी कर सकती है, हमारी राष्ट्रीय जनता दल पार्टी कर सकती है।
मुख्यमंत्री तो कहते हैं महिलाएं अब दो बजे रात में भी बाहर निकलेगी कोई दिक्कत नहीं है, और खास करके कहा जाता है कि मुख्यमंत्री की कोर वोटर जो है महिलाएं ही है, खास करके ज्यादातर महिलाएं मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को पसंद करते हैं।
हाँ, देखिए देखिए ये तो महिलाएं ये जो होती है वो बहुत अच्छी होती है, मासूम होती है, भोली होती है। वो उनकी वो बोलने का क्या है, अब अब कोई कुछ बोल दे, अब कल नीतीश कुमार बोलेंगे कि मैं ये करता हूँ वो करता हूँ, तो ये ये उनकी अपनी बात है। लेकिन मैं बताती हूँ जो वो महिलाओं के लिए करते हैं, जो आप देखेंगे ग्रामीण क्षेत्र में जाके, आप स्कूलों में जाके देखेंगे कि वहाँ पर जो बच्चियों के लिए किया जाता है, ठीक से उनको ना कुछ वो जो राशि दी जाती है उनको ना समय पर पहुंचता है, तो कैसे महिलाएं के लिए वो कर रहे हैं बताइए। महिलाएं कहाँ सुरक्षित, अगर महिला सुरक्षित होती तो ये मुजफ्फरपुर वाला कांड कैसे होता, अभी ये बालिका कांड जो हुआ है वो कैसे होता।
उसमें तो सरकार कही है कि वो लड़की जो है कैरेक्टर लेस है, वो लड़की सीधे से चिट दे दी गई है,
देखिए देखिए बहुत बहुत बहरी सरकार है। वो लड़की लड़की क्या क्ली वो मैं तो कहती हूँ इस सरकार को चुल्लू भर पानी में डूब मर जाना चाहिए, जो बोलती है कि लड़की गलत है। लड़की अगर झूठ का जब पर्दाफाश होता है तो ये सरकार लाछन लगाती है, ये लाछन लगाने वाली सरकार है। तो इसका क्या कहना, ये निकम्मी सरकार का
यानी कि महिलाओं को सम्मान नहीं मिला है नीतीश
कुछ नहीं मिलता है। नीतीश कुमार जी यहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं, कुछ नहीं सम्मान देते हैं महिलाओं को। अगर महिलाओं को सम्मान देते तो आज आप देखेंगे हमारे राष्ट्रीय जनता दल पार्टी में, देखिएगा आने वाले समय में जो हमारी प्रदेश अध्यक्ष हैं उनके नेतृत्व में देखिएगा सिर्फ महिलाएं ही आएंगी और वो कभी नहीं जाएंगे या वो उस पार्टी में।
तो ये थी रागिनी रानी यादव जो कि राष्ट्रीय जनता दल के नेत्री हैं और तेजस्वी यादव ने आज एक अच्छी पहल की थी कि जो ये आज जो है सदन में महिला विधायक ही सवाल पूछेगी ये आज के दिन विश्व महिला दिवस पे। बहरहाल आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा आप अपनी प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में जरूर दें। अगर आप YouTube चैनल पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, Facebook पेज पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक कर लें। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।